Hello friends, welcome back to my channel ASE English Academy. दोस्तों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं कि जिद्दी को English में क्या-क्या कहते हैं। तो पहला वर्ड है हमारा ऑब्स्टिनेट, जिसका मतलब हठी, हठीला या जिद्दी होता है। दूसरा वर्ड है स्टबर्न, जिसका मतलब अड़ियल, जिद्दी, हठी या फिर सख्त होता है। अगला वर्ड है क्लाइमेंट, जिसका मतलब प्रबल, ज़बरदस्त या फिर जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है हेड स्ट्रॉन्ग, जिसका मतलब हठीला, दुराचारी या फिर जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है इम्पॉर्चुनेट, जिसका मतलब आग्रही, हठी या जिद्दी होता है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है इन्वेटरेट, जिसका मतलब कट्टर, पक्का, हठी या फिर जिद्दी होता है। हमारा अगला वर्ड है ऑब्जुरेट, जिसका मतलब कठोर, अटल या जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है अपेनियोनेट, जिसका मतलब राय देना, मनमौजी या जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है पर्टिनेसिटी, जिसका मतलब दुराग्राही, हठी या जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है पिगिस, जिसका मतलब लालची, मैला, हठी या फिर जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है स्टीफ निग्ड, जिसका मतलब घमंडी या जिद्दी होता है। हमारा अगला वर्ड है स्टॉलिड, जिसका मतलब मूर्ख, मंदबुद्धि, बेजान या फिर जिद्दी होता है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है डॉगेड, जिसका मतलब दृढ़, सख्त, हठीला या जिद्दी से है। नेक्स्ट वर्ड है परसिस्टेंट, जिसका मतलब दृढ़, सख्त, आग्रही या फिर जिद्दी होता है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है स्कीटिस, जिसका मतलब नखरेबाज, शर्मीला या जिद्दी होता है।
हमारा अगला वर्ड नाल्ड है, जिसका मतलब गांठदार, हठी या फिर जिद्दी होता है।
हमारा नेक्स्ट वर्ड है डिसअबेडिएंट, जिसका मतलब अवज्ञाकारी, जिद्दी या हठीला होता है। हमारा नेक्स्ट वर्ड है अनयील्डिंग, जिसका मतलब अटल, अडिग या जिद्दी होता है। नेक्स्ट वर्ड है वेवर्ड, जिसका मतलब अड़ियल, हठीला या जिद्दी होता है।
तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। Thank you very much for watching this video.
Keep practicing and keep learning.